Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे क्लास टेंथ के इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है a letter to god and जिसके ऑथर हैं जी एल फ्लुएंटस। सो इस स्टोरी में आज के इस सेशन में हम देखने क्या वाले हैं इसके बारे में एक बार हम अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। एंड एक चीज़ मैं आपको पहले ही कंफर्म कर देता हूं कि इस वीडियो के एंड होने के बाद आपको कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक काम आपको करना है, अपना टेक्स्ट बुक से इस स्टोरी को आपको रीड कर लेनी है कि इसमें क्या क्या चीज़ दिए हुए हैं एंड that's it. Question की सारी प्रैक्टिस हम इसी वीडियो में करेंगे। I guess मैंने ट्वेंटी के आसपास क्वेश्चंस आपके लिए लाए हैं। सो एंड वो क्वेश्चंस मैंने इस तरीके से सॉर्ट आउट किए हैं जिससे कि इस चैप्टर से जितने टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं वैसे टाइप के क्वेश्चन एग्जामिनर बना ले, आप उन सारे क्वेश्चंस के आंसर इजीली दे सकते हैं सिर्फ इस वीडियो के एंड होने में। समरी हम इस वीडियो की एक बार मैं आपको वो डिस्कस कराता हूं कि क्या क्या हम देखने वाले हैं। ओके, सो आज का जो हमारा सेशन का छोटा सा ओवरव्यू मैं आपको बता देता हूं। स्केच देखेंगे सबसे पहले हम, जिसमें छोटा सा हम देखेंगे कि इस स्टोरी में हम क्या पढ़ने वाले हैं। Then story की समरी, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन। ये जो हमारा वीडियो है आज का, इसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है स्टोरी की समरी। अगर वो समरी आपने बहुत अच्छे से समझ ली तो आपको इस स्टोरी में कोई डाउट नहीं होने वाला है। जितने क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे आप इजीली उन सबसे डील कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन पार्ट होगा वो होगा क्वेश्चन प्रैक्टिस, जिसमें इसमें हम NCERT क्वेश्चंस करेंगे, then PYQs and then at the last long answer questions. And long answer question की खासियत ये होगी कि उसमें जो क्वेश्चन मैंने थोड़े से लाए हैं, क्योंकि लॉन्ग आंसर में पूरा स्टोरी कवर करना होता है। सो ये जो हमारा आंसर इस तरीके का होगा कि इसमें हम सारी चीजें कवर करें जो इस चैप्टर में इंक्लूडेड है। इससे हम वो सारी चीजें कंप्लीट कर लेंगे जो किसी भी तरह का क्वेश्चन इस एग्जाम में पूछा जा सकता है एंड कोई क्वेश्चन आपसे छूटेगा नहीं। अगर कुछ बचा तो क्वेश्चन की प्रैक्टिस में हम कवर कर लेंगे एंड समरी बहुत इंपॉर्टेंट है। So be with me till the end of the video. And अब हम रेडी हैं इस स्टोरी को स्टार्ट करने के लिए। उसके पहले हम इस स्टोरी का स्केच देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या चीजें हम देखने वाले हैं। सो, इस स्टोरी के जो कैरेक्टर्स है वो है लेंचो एंड पोस्ट मास्टर। लेंचो एक फार्मर है एंड पोस्ट मास्टर जो है उसका जॉब ही पोस्ट मास्टर का है। एंड अब इस स्टोरी की छोटी सी समरी की इसमें हम देखेंगे क्या, लेंचो एक किसान है, काफी हार्ड वर्किंग किसान है, बट तूफान की वजह से उसका खेत जो है वो उजड़ जाता है एंड वो भगवान गॉड को किस तरीके से लेटर लिखता है एंड पोस्ट मास्टर का इस स्टोरी में क्या रोल है और ह्यूमैनिटी से इस स्टोरी किस तरीके से रिलेटेड है, ये सारी चीजें हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस स्टोरी में हमको सुनना है। सो I know कि अब हम अच्छे से रेडी हैं इस स्टोरी की समरी को देखने के लिए एंड अब आपका सारा ध्यान होना चाहिए इस वीडियो पे एंड NCERT बुक आपको अपने पास नहीं रखनी, सिर्फ आपको ये वीडियो देखना है, साथ में रीड नहीं करना है। इस वीडियो के एंड होने के बाद बस आपको एक बार रीड कर लेना है। क्लियर? सो अब हम अच्छे से रेडी हैं एंड now अब हम स्टार्ट करने वाले हैं इस स्टोरी की समरी। ओके, A letter to God by G L Fuentes. So ये जो स्टोरी है हमारी, उसका मेन कैरेक्टर है लेंचो। लेंचो जो कि काफी हार्ड वर्किंग फार्मर था एंड डेडिकेटेड फार्मर था, काफी डेडिकेटेडली अपने फील्ड्स में वो काम करता था। एंड जो रेन है उसको उससे काफी होप था कि इस साल रेन अच्छी होगी, फसल मेरे खेतों में अच्छे से हुएगी एंड मैं काफी इनकम करूंगा इन फसलों को बेच के। इसलिए रेन को उसने जो है वो पैसों से कंपेयर किया था, एक तरीके की करेंसी है, क्योंकि रेन अगर अच्छी हुई तो उसके खेतों में जो फसल है वो अच्छे से उगेगी एंड अगर फसल अच्छे से उगी तो उसको पैसे मिलेंगे। इसलिए उसने जो बारिश की बूंदें हैं उन्हें पैसों से कंपेयर किया था। अब होता यह है कि रेंचो, लेंचो अपने घर पे बैठा हुआ सो, अपने खेतों को देखते हुए सोच रहा है कि काश बारिश अच्छे से हो जाए। बादल आने लगते हैं बारिश के, लेंचो बहुत खुश हो जाता है कि अरे वाह आज मस्त बारिश होने वाली है। एंड बारिश फिर होनी शुरू भी होती है, लेंचो और खुश हो जाता है कि अरे वाह बारिश होने भी लगी एंड बहुत बहुत ज्यादा शुक्रिया करता है भगवान को। बट थोड़ी देर में वो जो बारिश है वो तूफान में बदल जाती है, वो जो बारिश है वो हेल स्टॉर्म में बदल जाती है एंड देखते ही देखते लेंचो की जितनी फसल थी वो बर्बाद हो गई। लेंचो बहुत ही निराश हो गया, जितनी thank you उसने भगवान की की थी अब वो भगवान से उतना ही ज्यादा नाराज है। अब वो चाहता है कि उसको पैसे किस तरीके से मिलेंगे एंड वो सोचता है कि भगवान ने ही मेरी फसल को खराब किया है और भगवान ही मुझे पैसे देंगे। बहुत सालों से खेतों में काम करने के बाद भी लेंचो इतना पढ़ा लिखा तो था ही कि वो भगवान को एक लेटर लिख सके। तो उसने पेन और क-, पेज उठाया एंड गॉड के नाम पे उसने एक लेटर लिखा और उस लेटर को पोस्ट कर दिया। उस लेटर पे उसने लिखा कि मुझे हंड्रेड पैसों की जरूरत है एंड वो आप मुझे भिजवा दीजिए। बहुत ही ज्यादा फेथ था, अ, लेंचो को गॉड पे एंड इसीलिए उसने गॉड को वो लेटर जो है वो लिखा। अब होता यह है कि जब वो लेटर को पोस्ट करता है एंड वो लेटर जब पोस्ट ऑफिस पहुंचता है तो जो पोस्टमैन उस लेटर को देखता है कि इसका एड्रेस क्या है, उसको बहुत हंसी आती है। उसके बाद वो लेटर वो पोस्ट मास्टर को देता है एंड पोस्ट मास्टर जब एड्रेस देखते हैं तो वो भी बहुत हंसने लगते हैं कि अरे इस आदमी ने तो गॉड के एड्रेस पे लेटर लिखा है। बट जब वो उस लेटर को ओपन करके पढ़ते हैं तो वो बहुत इमोशनल हो जाते हैं, वो सीरियस हो जाते हैं कि इतना ज्यादा फेथ गॉड पे आज के टाइम पे, अनकंडीशनल फेथ किसी आदमी पे नहीं हो सकता एंड इसका ये फेथ मुझे टूटने नहीं देना है, पोस्ट मास्टर ये सोचता है। अब होता यह है कि पोस्ट मास्टर अपने सैलरी का कुछ परसेंट देता है और अपने पूरे पोस्ट ऑफिस से कुछ पैसे इकट्ठे करता है, बट ये सब मिला के भी उन लोग सिर्फ सेवेंटी पैसों के अराउंड, अ, कुछ, अ, रुपये इकट्ठे कर पाते हैं। बट पोस्ट मास्टर वो सारे पैसे इकट्ठे करके एनवलप में भरता है एंड उसको लेंचो के एड्रेस पे पोस्ट कर देता है। अब लेंचो तक वो लेटर पहुंचता है एंड लेंचो उसको ओपन करता है एनवलप को और उसमें पैसे देख के उसको बिल्कुल भी शॉक नहीं होता, क्योंकि उसको तो गॉड पे फेथ है, उसे पता है कि भगवान उसकी हेल्प करेंगे, उसको हंड्रेड, हंड्रेड पैसों जो है वो भिजवाएंगे। अब जब वो उसको ओपन करता है तो उसको शॉकिंग नहीं लगा कि अरे इसमें पैसा है। इनफैक्ट वो और निराश हो गया, उसको ऐसा लगा कि मेरे साथ धोखा किया गया है एंड उसने जब काउंट किए तो उसमें 70 पैसोस थे, जबकि उसने गॉड को बोले थे 100 पैसोस के लिए। बट अब वो ये सोच रहा है कि भगवान मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, वो पैसे भिजवाए होंगे, उन्होंने 100 पैसों ही मुझे भिजवाए हैं। वो लेंचो काफी निराश हो गया, वो फिर से एक पेज उठाता है, एक पेन उठाता है एंड उसमें वो एक बार फिर से गॉड के एड्रेस पे लेटर लिखता है एंड इस बार उस लेटर पे वो लिखता है कि गॉड आपने तो मुझे 100 पैसों ही सेंड किए हैं, बट ये जो पोस्ट ऑफिस के लोग हैं ये छोड़े, एक तरीके से हम बोल सकते हैं पैसे इन्होंने खा लिए, उसने वर्ड यूज किया क्रुक। पोस्ट ऑफिस में कई सारे क्रुक्स हैं, ये वर्ड आप याद रख लीजिए, आंसर लिखने में काम आएगा। तो उसने क्रुक्स वर्ड यूज कर, यूज करते हुए बोला कि पोस्ट ऑफिस के कुछ लोगों ने मेरे पैसे जो है वो ले लिए हैं एंड इस तरीके से ये जो हमारी स्टोरी है वो एंड हो जाती है। पोस्ट मास्टर भी उस लेटर को पढ़ता है एंड ये थी हमारी स्टोरी। अब इस स्टोरी का कंक्लूजन यहाँ पे क्या निकलता है, दो कंक्लूजन हम इस स्टोरी से निकाल सकते हैं। फर्स्ट कंक्लूजन इज दैट कि अगर हम अनकंडीशनली गॉड पे फेथ करते हैं तो हम जो काम चाहते हैं वो हमारे साथ जरूर कंप्लीट होगा। एंड जो सेकंड हमको इसे कंक्लूजन मिलता है वो ये है कि हमें अब बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहिए कि ह्यूमैनिटी अब जिंदा नहीं है। ह्यूमैनिटी जिंदा थी, जिंदा है और हमेशा ही ह्यूमैनिटी इस वर्ल्ड में एग्जिस्ट करेगी। So this was a beautiful story by G L Fuentes जिसका नाम था a letter to god. अब हम इस स्टोरी के क्वेश्चन वाले सेक्शन को स्टार्ट करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। Our first question is what did Lencho hope for? Lencho को किस चीज की उम्मीद थी? अब यहाँ पे जनरली स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन हो जाता है कि ये क्वेश्चन पूछ रहा है लेंचो को हंड्रेड रुपीज पाने की होप थी गॉड के एनवलप से, बट ऐसा नहीं था। लेंचो को होप थी रेन की। लेंचो चाहता था कि बारिश अच्छे से हो। लेंचो का होप क्या था? बारिश से था। अब यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि ये जो जितने मैंने क्वेश्चंस लाए हैं इसके आंसर भी मैं आपको शो करूंगा, बट आंसर, आंसर मैं आपको यहाँ नहीं दिखाने वाला क्योंकि आंसर्स हमको इंग्लिश में रटने नहीं है। कितने आंसर्स आप रट लोगे? अगर यहाँ पे 20 क्वेश्चंस मैं आपको दे दूं तो 20 क्वेश्चंस के आंसर आप ठीक है इस चैप्टर के याद कर लोगे, वो आपको अभी याद रहेंगे, चलिए एक महीने बाद तक याद रहेंगे। अगला चैप्टर भी आएगा, उसके अगले चैप्टर भी आएंगे, I guess 15 के आसपास हमारे चैप्टर्स हैं पूरे इंग्लिश को मिला के, उन सभी क्वेश्चन के आंसर्स आप नहीं रट सकते। तो इसमें मैं आपसे बताऊंगा कि किस तरीके से क्वेश्चन से डील करना है, कि समरी को समझने के बाद हम क्वेश्चन का आंसर कैसे करें कि हमको याद भी ना रखना पड़े, एंड जितने नए क्वेश्चंस हैं रटने में आप सिर्फ वही क्वेश्चन बना पाएंगे जो यहाँ आपको याद है। जब आप अच्छे से समझ लेंगे तो नए क्वेश्चंस भी आपसे बनेंगे। इसलिए यहाँ पे मैं आंसर डील करने वाला हूँ कि किस तरीके से ये स्टोरी हमने समझा है एंड आंसर हम किस तरीके से देने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, why did Lencho say the rain drops were like new coins? अब यहाँ पे मैंने आपको समरी में भी एक्सप्लेन किया था कि लेंचो को वो जो रेन ड्रॉप्स थे वो कॉइन्स की तरह क्यों लगे, क्योंकि रेन ड्रॉप्स ही जो मेन सोर्स ऑफ वाटर उसके थे उसके फसलों के लिए, उसके क्रॉप्स के लिए, जिसके थ्रू उसकी क्रॉप्स की जो, अ, ग्रोथ है वो अच्छे से होती एंड उसकी वजह से उसको सेल करके उसको पैसों मिलते एंड उसे वो अच्छे से अपना घर चला सकता था एंड उसी लिए उसने इसे न्यू कॉइन्स नाम जो है वो दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, how did the rain change, what happened to Lencho's field. अब देखिए मैंने आपको समरी में बताया कि बारिश आई, बादल घिरे एंड बारिश शुरू भी हुई, बट बारिश चेंज कैसे हुई पूछा है, एंड तो बारिश चेंज कैसे हुई, the rain change into hail storm. Hail storm means तूफान। ये आंसर हम लिखेंगे जब पूछा जाएगा कि बारिश चेंज कैसे हुई, तो rain change into hail storm. And next what happened to Lencho's field, तो लेंचो की जो फील्ड है वो तबाह हो गई थी, तो हम इससे क्या लिख सकते हैं, Lencho's field was destroyed and his crops were also destroyed. इस तरीके से शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है, थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स में हम आसानी से आंसर कर सकते हैं। What were Lencho's feeling when the hail stop. अब लेंचो की फीलिंग क्या थी, लेंचो काफी सैड हो गया था, एक तरीके से निराश हो गया था एंड गॉड गॉड अब उसको क्या है, अब वो ये सोचने लगा था कि अब पैसे मेरे पास कहाँ आएंगे, मैं घर पे खाना कहाँ से लाऊंगा, मेरा घर किस तरीके से चलेगा। सो ये सारे जो फीलिंग्स थी वो लेंचो के माइंड में आने लगी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे अपना देखते हैं, हु और what did Lencho have faith in, what did he do. अब यहाँ पे हमने देखा कि ये पूरी स्टोरी जो है वो गॉड पे अनकंडीशनल फेथ, अनकंडीशनल ट्रस्ट के ऊपर बेस्ड है। तो यहाँ पे भी हमें आंसर में यही लिखना है कि Lencho had faith in God. Lencho का फेथ था गॉड पे and what did he do, उसने क्या किया, उसने गॉड के एड्रेस पे लेटर लिखा, गॉड को हंड्रेड पैसों की डिमांड की। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है हु रेड द लेटर. अब यहाँ पे ये रीड नहीं, ये रेड है, पास्ट फॉर्म में है, ग्रामर में आप इसके बारे में जरूर पढ़ेंगे। हु रेड द लेटर इसमें लिखा है, तो लेटर किसने पढ़ा, लेटर पढ़ा पोस्ट मास्टर ने, गॉड पे नहीं, गॉड ने नहीं, लेटर पढ़ा पोस्ट मास्टर ने। कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, गॉड ने इस पूरे इस स्टोरी में लेटर पढ़ा भी नहीं। What did the post master do then. अब उसके बाद ये देखिए, ये दोनों क्वेश्चन एक है, यहाँ पे मैंने डिफरेंट डिफरेंट इसको लिख दिए हैं, बट इसको आप एक ही क्वेश्चन मान के चलिए। ये क्वेश्चन इस तरीके से आया था, who read the letter, what did the post master do then. तो पोस्ट मास्टर ने उसके बाद किया क्या, पोस्ट मास्टर ने पैसे इकट्ठे किए अपने पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज से एंड खुद अपने सैलरी का कुछ परसेंट उसमें डाला एंड उसने लेंचो के एड्रेस पे उस एनवेलप में भर के सेंड कर दिया। ये जो था वो पोस्ट मास्टर ने किया। नेक्स्ट हमको देखना है what made made Lencho angry. Lencho को किस चीज पे गुस्सा आया। अच्छा क्वेश्चन है ये, लेंचो को किस चीज पे गुस्सा आया, ये मैं आपको देता हूं होमवर्क। अगर आपने समरी अच्छे से पढ़ा होगा तो ये क्वेश्चन आप इजीली आंसर कर सकते हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। सो ये है आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन। होमवर्क का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, सारे कमेंट्स में ध्यान से पढ़ूंगा एंड जो आंसर मुझे बेस्ट लगेगा उसको मैं पिन भी करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा what, who does Lencho have complete faith in, which sentences in the story tell you this.
अब यहाँ पे फिर से रिपीटेड क्वेश्चन है। अब देखिए मैंने आपको टेक्स्ट बुक पढ़ने के लिए बोला है इस वीडियो के एंड होने के बाद, सो यहाँ से मुझे ये भी पता चल जाए कि आपने अपना टेक्स्ट बुक पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है। सो इस क्वेश्चन का आंसर तो मैंने आपको कर दिया था, आपको इसके सेकंड पार्ट का आंसर करना है, ये भी आपके लिए होमवर्क है। ये दो होमवर्क मैं आपको इस वीडियो में दे रहा हूं जिसके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करने हैं। इससे मुझे ये भी कंफर्म हो जाएगा कि आपने NCERT टेक्स्ट बुक पढ़ी या नहीं पढ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, did Lencho try to find out who had sent the money to him, why और why not? अब यहां पे पूछा है कि क्या लेंचो ने ट्राई किया कि वो पैसे उसे किसने भेजे, क्यों या क्यों नहीं। तो जैसा कि हमने स्टोरी की समरी में देखा कि लेंचो को बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं हुआ, लेंचो बिल्कुल भी शॉक नहीं हुआ उसने एनवेलप में पैसे देखे तो। सो अगर वो शॉक नहीं हुआ तो वो ढूंढने भी नहीं गया कि ये पैसे उसने उससे किसने भेजे हैं। क्यों ढूंढने नहीं गया? क्योंकि उसको पता था कि ये पैसे उसने गॉड नहीं भेजे हैं। अब यहाँ पे पूछा है वाई और why not. सो यहाँ पे why not का आंसर हम लिखेंगे, लेंचो ने उसको सर्च नहीं किया। सो इसमें क्या हम लिखेंगे, Lencho did not try to find out who sent the, who had sent the money to him because he knew that the money will be sent by God and he had completely trust in God. That's why Lencho did not try to find out who had sent the letter to him or who had sent the money to him. इस तरीके से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि रीजन क्या होगा। लेंचो को गॉड पे अनकंडीशनल फेथ था, पूरा उसको गॉड पे ट्रस्ट था, इसलिए उसने ये ट्राई करने का, फाइंड करने का बिल्कुल भी ट्राई नहीं किया कि ये मनी उसे किसने भेजे हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who does Lencho think has taken the rest of the money? What is the irony in the situation? अब आयरनी मींस क्या होता है? जस्ट अपोजिट होना किसी चीज का, मतलब कोई किसी, किसी दो चीज के, एक ही चीज के दो चीज का अपोजिट होना। फॉर एग्जाम्पल आप बोल जो रहे हैं आप उसका जस्ट उल्टा कर रहे हैं, ये आपकी क्या होती है? आयरनी होती है। हाइपोक्रेसी आपने सुना होगा, हाइपोक्रेसी, सो वही irony and hypocrisy are almost same things. So अब हम यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है, who does Lencho think has taken the rest of the money, what is the irony in the situation? तो हमें यहाँ पे क्या पता है कि लेंचो क्या सोचता है, किसने उसके पैसे चुरा लिए, पोस्ट ऑफिस के लोगों ने, पोस्ट मास्टर ने, या जो पोस्ट ऑफिस में जो क्रुक्स हैं उन्होंने ये उस लेंचो के जो पैसे हैं वो चोरी कर लिए। बट यहाँ पे आयरनी ये होती है कि इसका जस्ट उल्टा केस है, एक्चुअली जो पैसे उसे मिले हैं वो भी पोस्ट ऑफिस के लोगों ने ही उसे वो पैसे दिए हैं। सो यहाँ पे आयरनी यहाँ पे हमें ये दिखी कि जो मनी भेजी गई थी वो पोस्ट ऑफिस द्वारा थी, बट लेंचो को ये लगता है कि पोस्ट ऑफिस वालों ने उसके पैसे थोड़े खा लिए। ये यहाँ पे आयरनी थी। क्लियर? अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जिसमें है, अब देखिए अब हम यहाँ पे पीवाईक्यू डिस्कस करेंगे एंड पीवाईक्यू से हमको क्लियर हो जाएगा कि हमें ये चैप्टर कितने अच्छे से समझ में आया है। सो क्वेश्चन हमारा बोलता है who was Lencho, what were his main problems. अब लेंचो के बारे में हम क्या जानते हैं कि लेंचो कौन था। So Lencho was a Farmer. Clear? Lencho क्या था? फार्मर था। Lencho was a dedicated farmer भी लिख सकते हैं। एंड थोड़ा सा और उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है तो लेंचो के पास क्या थी? फील्ड थी जिसमें वो रेन के लिए होप कर रहा था। ये चीज आप थोड़ा सा और एक्सप्लेन अगर आपको करना है इसमें तो आप लिख सकते हैं लेंचो एक डेडिकेटेड फार्मर था, उसकी ग्रीन फील्ड थी and he was hoping for a decent rain to have a good growth of their of his crops this year. इस तरीके से आप लेंचो के बारे में बता सकते हैं कि लेंचो कौन था। अब उसकी मेन प्रॉब्लम्स क्या थी? उसकी मेन प्रॉब्लम्स थी कि जो रेन की इशू थी, मेन इशू यहाँ रेन से है, तो उसकी मेन प्रॉब्लम में आ जाएगा यहाँ पे not decent amount of rain. Clear? Rain अच्छा नहीं होता था इसलिए उसकी फसल खराब होती थी एंड उसे उतना प्रॉपर इनकम नहीं मिल पाता था जितना उसे चाहिए था। एंड जो अनदर इनकम है, अनदर प्रॉब्लम है, वो इनकम की प्रॉब्लम है। एंड जो थर्ड प्रॉब्लम थी उसकी वो क्या थी? जब हेल स्टॉर्म आया तो उसका जो पूरा क्रॉप्स है वो डिस्ट्रॉय हो गया। ये तीन प्रॉब्लम इस स्टोरी में हमने लेंचो के बारे में पढ़े हैं, बट इस क्वेश्चन में प्रॉपर जो आंसर हमारा होगा वो होगा decent amount of rain Lencho के फील्ड्स को नहीं मिलती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what did Lencho compare the rain drops to and why? ये तो अभी हमने डिस्कस किया, इसने किससे कंपेयर किया? न्यू कॉइन से कंपेयर किया। अब न्यू कॉइन से इसने क्यों कंपेयर किया वो भी मैंने आपको समरी में भी एक्सप्लेन किया, फिर क्वेश्चन में भी एक्सप्लेन किया। अब एक बार और मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं क्यों उसने कंपेयर किया, क्योंकि उसके जो फील्ड्स थे वो फील्ड्स में जो क्रॉप्स लगे थे वो रेन से ही अच्छे से ग्रो होते हैं एंड वो अच्छे क्रॉप्स अगर ग्रो होंगे तो उन्हें सेल करेगा जिसकी वजह से ज्यादा पैसे मिलेंगे। इसलिए उसने क्या किया, इसे न्यू कॉइन्स दिए क्योंकि नए पैसे उसके पास आने वाले थे इन बारिश की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Why did Lencho not want the money to be sent through mail? अब लेंचो यहाँ पे यहाँ पे पूछा है कि लेंचो यहाँ पे क्यों बोलता है कि मनी को मेल के थ्रू मत भेजना। तो लेंचो ऐसा इसलिए कहता है क्योंकि उसे पोस्ट ऑफिस वालों पे शक होता है कि अगर गॉड उन्हें पैसे भेजेंगे तो पोस्ट ऑफिस में जो बैठे हुए लोग हैं वो थोड़े से पैसे चोरी करके अपने पास रख लेंगे। ये रीजन था कि लेंचो कहता है मनी को मेल के थ्रू मत भेजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who does Lencho think has taken the rest of the money? What is the irony in the situation? देखिए ये रिपीटेड क्वेश्चन है, same word to word repeat जो हमने पिछले क्वेश्चन में, पिछले पेज में दिखा था, क्योंकि ये पीवाईक्यू में भी आया हुआ क्वेश्चन है एंड ये क्वेश्चन सेम NCERT में भी है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, give a character sketch of Lencho. अब लेंचो के बारे में हम क्या क्या जानते हैं? डेडिकेटेड फार्मर था, उसको क्या था? अनफेथफुल ट्रस्ट था किस पे?
गॉड पे उसको गॉड पे उसको अनकंडीशनल क्या था, ट्रस्ट था। एंड अनदर थिंग हम उस पर क्या लिख सकते हैं, मेन तो ये दो कैरेक्टर्स है लेंचो के बारे में। थर्ड थिंग हम उसको लिख सकते हैं uh, कि वो काफी इनोसेंट था कि, uh, क्योंकि उसको गॉड पे अनकंडीशनल ट्रस्ट था एंड वो गॉड को लेटर भी सेंड करता है। एंड अनदर थिंग हम लिख सकते हैं कि उसने पोस्ट ऑफिस के लोगों पे शक किया था, ये वाला लाइन हम उस पर ऐड कर सकते हैं। एंड एक और चीज, नहीं इतने लाइन्स ठीक है, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में क्वेश्चन आता है, थ्री टू फोर लाइन्स हम इसमें लिखेंगे एंड लेंचो का कैरेक्टर स्केच जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर? सो ये थे हमारे पीवाईक्यू क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस। इसको हम एक बार रीड करते हैं कि ये क्वेश्चन कह क्या रहा है। Humanity still exist, this is what we get to know after reading a letter to God, in which firm faith in God of a poor farmer and helpfulness of the post office employees are aptly depicted thought. Write a paragraph on the values in it in about 80 to 100 words. Give the paragraph a suitable title. अब यहाँ पे सबसे बेस्ट सुटेबल टाइटल यही हो सकता है क्या, ह्यूमैनिटी स्टिल एग्जिस्ट्स। उससे अच्छा टाइटल कुछ नहीं हो सकता। कोई क्वेश्चन में भी यही दिया गया है एंड ये टाइटल हम यहाँ पे लिख सकते हैं। बट अगर हम ये टाइटल लिखे तो ऐसा हो सकता है कि एग्जामिनर के माइंड में आए कि इसने कुछ नया ट्राई करने की जरूरत नहीं की। सो हम ह्यूमैनिटी से ही रिलेटेड कुछ अलग टाइटल हम सोच सकते हैं जो आपके माइंड में आ सके। सो वो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि आपके माइंड में सडनली कौन सा टाइटल आपके माइंड में आ रहा है ह्यूमैनिटी से रिलेटेड, क्योंकि आंसर अब हमको ह्यूमैनिटी से रिलेट करके ही देना है। तो सबसे पहले देखिए इंग्लिश में मैं आपको ये बता दूं कि इंग्लिश में हमें पॉइंट वाइज आंसर्स नहीं लिखने होते, हमें आंसर पैराग्राफ में ही लिखने हैं। अगर आप इंग्लिश में पॉइंट वाइज आंसर्स लिखेंगे तो आपको बिल्कुल भी मार्क्स नहीं मिलने वाला, क्योंकि पॉइंट वाइज आंसर्स लिखने के जो पैटर्न होते हैं वो एसएसटी में काम आता है, वो हिंदी में काम आता है, वो आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में लिखिए आप उसको, लेकिन वो इंग्लिश में काम नहीं आएगा। इंग्लिश में आपको पैराग्राफ्स ही लिखने हैं। क्लियर? सो हमको यहाँ पैराग्राफ ऑफ किस तरीके से बनाना है, हमको लेंचो का कैरेक्टर स्केच पूरा एक्सप्लेन करना है कि किस तरीके से गॉड पे फेथ था, यहाँ तक एक्सप्लेन कर देंगे। अब यहाँ पे हमको क्या पता चला, हमारा यहाँ पे सारे जो इस स्टोरी में हमने क्वेश्चंस लिखे हैं वो सब यहाँ पे यूज होने वाले हैं। कैसे स्टार्ट करेंगे कैरेक्टर स्केच से, जो कि हमने पहले क्वेश्चन देखा। देन हम पोस्ट मास्टर ने किस तरीके से लेंचो को हेल्प किया ये हमें बताना है। एंड देन हमको यहाँ पे कंक्लूजन में लिखना है कि किस तरीके से इससे ह्यूमैनिटी के बारे में हमें पता चला। तो जितनी मैंने समरी बताई है उसको आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके 80 टू 100 वर्ड्स में लिख देना है। फुल मार्क्स आपको इस क्वेश्चन के मिलेंगे। क्लियर? नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं Describe Lencho's qualities in light of his faith in God. Do you have faith in God like Lencho? Was Lencho's reaction towards post office employees right? अब ये देखिए, ये थोड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है, इसमें वेराई कर सकता है सभी का आंसर, तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन एग्जाम में आना भी नहीं चाहिए। एंड ये थिंकिंग स्किल्स पे बेस्ड है, ये आपके वाइवा में पूछा जा सकता है। तो ये आंसर, मैं तो आंसर इसका नहीं करना चाहूंगा क्योंकि इसमें पर्सनल ओपिनियन देना है, आपका जो ओपिनियन है वो आप यहाँ पे दे दीजिए, बट मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन जो है वो आंसर में नहीं, क्वेश्चन में नहीं, एग्जाम में नहीं आने वाला। एंड आया भी तो आप अपना जितना ओपिनियन आपके अंदर है आप इस क्वेश्चन में लिख दीजिएगा कि क्या लेंचो ने वैसा लेटर सही लिखा, सॉरी लेंचो का जो रिएक्शन था एम्प्लॉयज के तरफ वो सही था, ऐसा उसका सोचना। तो यहाँ पे दो अलग-अलग तरीके के लोग सोच सकते हैं, एक सोच सकता है कि नहीं उसका सोचना गलत था, उसको पॉजिटिवली सोचना था। दूसरा सोच सकता है कि नहीं वो सही सोच रहा है क्योंकि आजकल इस तरीके का टाइम है, लोग इस तरीके की हरकतें कर रहे हैं। सो सभी के जो व्यूज है वो यहाँ पे डिफरेंट होंगे, इसलिए इसका आंसर आप खुद से बनाएं, ज्यादा बेटर होगा। बस मैं आपको ये बता देता हूं कि किन फील्ड्स में आप सोच सकते हैं। ओके, सो ये क्वेश्चन भी था, इजी था, आपके माइंडसेट पे बेस्ड है ये। So that was it for today's today's video and काफी अच्छे से हमने ये स्टोरी जो है वो कंप्लीट कर ली। एंड मुझे नहीं लगता कि कुछ एक्स्ट्रा आपको यहाँ पे करने की जरूरत है। क्यों जरूरत नहीं है? क्योंकि जितने क्वेश्चंस इस चैप्टर से बन सकते थे वो मैंने आपसे डिस्कस किए with PYQ, with NCERT questions and with long answer questions too. अब अगर कुछ नए क्वेश्चंस बने भी तो आंसर आपके यहीं से निकलने वाले हैं, कहीं और से नया आंसर आपको ढूंढ के लाने की जरूरत नहीं है। रही बात एमसीक्यूज की, इस साल जो हमारा सीबीएसई है वो एमसीक्यूज पे ज्यादा फोकस करेगा। सो अनसीन पैसेजेस की प्रैक्टिस, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस एंड राइटिंग सेक्शन हमारा और ग्रामर का सेक्शन, ये सारी चीजें हम एग्जाम टाइम पे अच्छे से तेजी से डिस्कस करेंगे क्योंकि ये सारे क्वेश्चन जो है वो तुरंत बनने वाले होते हैं। ये साल भर पढ़ने की आपको जरूरत नहीं। लेटर राइटिंग का फॉर्मेट आपको देखना है, एक्सट्रैक्ट एंड अनसीन पैसेज की थोड़ी सी प्रैक्टिस एंड एमसीक्यू के बहुत सारे क्वेश्चंस। सो ये चारी सारी चीजें हम इस सेशन में करने वाले हैं, बस आपको इस चैनल से जुड़े रहना है। Till then good bye, thank you, take care, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।